फलकनास हुई इमोईशनल फलकनास की हुई डेयर के दोरान हालत खराब वर्वेग बॉस के लाइफ फीड में हमने देखा कि टीम वर्सस टीम का टास्क चल रहा होता है इसमें टीम भी अपनी हुकूमत में फलकनास को डेयर देते हैं कि उन्हें 10 कच्ची प्यास 5 मिनेग के अंदर खानी होगी क्योंकि फलकनास ने भी अपने हुकूमत के दोरान अभिशेक से कच्ची लौकी खाने का उन्हें डेयर दिया था जैसे अब शेक ने किया था अपने टासक के दौरान फलकनास स्टेर को एकसेट भी कर लेती है ती में इसे impossible बताते हैं वहीं फलकनास अपना 100% देने की कोशिश भी करती होई दिखाई देती है फलकनास प्यास खाने की कोशिश भी करती है और जैसे तेसे तीन प्यास खा भी लेती है लेकिन इसके बाद फलकनास की हालत खराब हो जाती है प्यास खाने की वज़े से उन्हें उल्टी भी हो जाती है वहीं फलकनास की हालत इतनी ज्यादा खराब होती है कि वो काफी ज्यादा एमोशनल हो जाती है और रोने लगती है वैं फलकनाश कहती है कि इतना ज्यादा क्रूइल है कि मैं बता नहीं सकती। ऐसे कच्छी प्यास खिलाना कितना बुरा होता है। वही फलकनास ज्याद को हग करके रोना शुरू कर देती हैं और अपने मन को हलका कर रही होती है। फलकनास इसे बहुत ही बड़ा टॉर्चर भी बताती है। वही ज्याद फलकनास के साथ देता है और उन्हें शांत करानी की कोशिश करता है। फलकनास के पेट में भी प्राब्लम हो जाती है वैं फलकनास दवा लाने और डॉक्टर को दिखाने की बिग बॉस से रिक्वेस्ट करती हुई भी नजर आती है हमें कॉमेंग्स में जरूर बताए ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्रेब करें